Hello everyone, welcome back to your own channel Scientia. I am Simran. आज हम हमारी क्लास कंटिन्यू करेंगे जो है naturalresources पे। हमने चैप्टर स्टार्ट किया था naturalresources. अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा तो पार्ट वन कवर कर लीजिए, सो दैट आपके बेसिक बेसिस सॉरी बेसिक क्लियर हो जाएं। हाँ जी, अगर चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना सो दैट आपको सारी अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलती रहें। स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। आज का जो टॉपिक है वो है वाटर, क्योंकि एयर की बात हम कर चुके हैं। देखिए वाटर क्या है, जो हमारी अर्थ सरफेस है, आपको पता है अर्थ के ऊपर वाटर बहुत ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट है। क्लियर। लास्ट बार हमने जब एयर की बात की थी, आई I mean mean, जब naturalresources की हमने डिस्कशन स्टार्ट की थी कि कौन-कौन से naturalresources होते हैं, तब मैंने बताया था कि वाटर 75% कवर होता है किसके ऊपर, अर्थ के ऊपर 75% है। इसका मतलब जो बहुत ज़्यादा 100 में से 75 तो अ, सिर्फ वाटर है जो कवर करता है एरिया, तो अर्थ सरफेस पर प्रेजेंट है। अर्थ सरफेस के अलावा, अर्थ सरफेस के अलावा जो वाटर है वो अंडरग्राउंड भी प्रेजेंट है। हमें पता है पानी क्या है, ज़मीन के नीचे भी प्रेजेंट है। तो, अ, जो वाटर है वो अलग-अलग फॉर्म्स में क्या है, प्रेजेंट है। जैसे अगर बात करें आइस की फॉर्म में, सॉलिड होगी आइस, वाटर लिक्विड की फॉर्म में, या अगर बात करें वेपर्स की फॉर्म में, ये वेपर्स किस की, किस स्टेट में, गैसियस स्टेट में, अलग-अलग स्टेट में क्या है हमारे पास प्रेजेंट है। जैसे अगर बात करें, अ, जो फ्रेश वाटर है, क्लियर, जो फ्रेश वाटर है, शुद्ध साफ जो पानी है वो हमें बर्फ़ के रूप में मिलता है। जो फ्रेश वाटर है, जो फ्रेश वाटर है ये किस फॉर्म में मिलता है, ये फ्रोज़न फॉर्म में, मींस आइस की फॉर्म में मिलता है। मोस्टली ये जमा हुआ एक आइस की फॉर्म में हमें मिलता है। मोस्टली कहाँ पे प्रेजेंट है ये, माउंटेन्स पर, जो कवर्ड माउंटेन्स होते हैं जिनके ऊपर काफ़ी सारी, अ, बर्फ़ होती है, वहाँ पे क्या होता है, फ्रेश वाटर होता है। अंडरग्राउंड वाटर की बात करें या वाटर जो रिवर्स में है, लेक्स में है या पॉन्ड्स में है, ये भी क्या होता है, फ्रेश वाटर में ही इंक्लूड किया जाता है। मींस जो फ्रेश वाटर है ये प्लेस टू प्लेस वेरी होता है, इसकी अवेलेबिलिटी प्लेस टू प्लेस जगह, एक जगह से दूसरी जगह क्या है, वेरी करती रहती है। क्लियर? अगर प्रैक्टिकली बात करें तो जो कुछ समर्स में क्या है, कुछ ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पे क्या है वाटर की क्या हो जाती है, शॉर्टेज हो जाती है, कमी हो जाती है। जैसे हमें पता है राजस्थान, तो वहाँ पे क्या किया जाता है, हम क्या है इंस्टॉल करते हैं कुछ ऐसे सप्लाई इंस्टॉल करते हैं कि सो that क्या है पीपल को आ, इन सारी चीज़ों की मीन्स कमी कंप्लीट कर सके, ज़्यादा मुश्किलों का सामना ना करना पड़े। क्लियर? अब हमें पता है कि वाटर हमारे लिए ज़रूरी क्यों है, वाटर की नेसेसरी क्यों है हमारे लिए। देखिए अगर बात करें जितने भी हमारे सेलुलर सेल्स हैं या सेलुलर सिस्टम है, जो सेल्स हैं इनके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, वाटर। वाटर क्या है, मीडियम है इनका। क्लियर? मेनली सेल्स में क्या प्रेजेंट होता है, वाटर प्रेजेंट होता है। इनमें अगर और बात करें तो वाटर में बहुत सारी चीज़ें क्या है, ईजिली डिज़ोल्व हो जाती हैं। इसके अलावा जो वाटर है ये वेस्ट प्रोडक्ट को, हमारी बॉडी में से वेस्ट प्रोडक्ट को रिमूव करवाने में हेल्प करता है। Clear? In the form of urine, urine या स्वेट, पसीना, ये वाटर क्या क्या है, काम हो गया। क्लियर? इसके अलावा कुछ ऑर्गेनिजम्स को और क्या है, पानी की ज़रूरत होती है। मींस अलाइव रहने के लिए उनके लिए लेवल ऑफ वाटर, वाटर का जो लेवल है इसको मेंटेन करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। इसको मेंटेन करना बहुत ज़रूरी हो जाता है उनको अलाइव ज़िंदा रहने के लिए। जो हमारे पास अगर बात करें, देखिए अगर नॉर्मली बात करें वाटर की, तो ये अलग अलग फॉर्म में अलग अलग जगह अलग अलग परसेंटेज प्रेजेंट है। जिसमें ब्लड, जैसे ब्लड की बात करें सॉरी, तो इसमें नियर अबाउट 85% वाटर है। क्लियर? मसल्स में 75% होता है। हमारी स्किन में भी 80% वाटर होता है। क्लियर? लंग्स में 90% वाटर प्रेजेंट होता है।
ब्रेन में सेवेंटी फाइव, मतलब अलग अलग जगह पे अलग अलग क्या है अमाउंट है वाटर की। क्लियर। जितने भी टेरेस्ट्रियल हमारी लाइफ है, मतलब जो जीवन है, स्थलीय जीवन है, जो टेरेस्ट्रियल जैसे हम लोग आ गए, इन सबको क्या है वाटर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। क्लियर। तो इनको किस वाटर की ज़रूरत पड़ती है? मेनली फ्रेश वाटर की, क्योंकि ये जो जैसे सलाइन वाटर होते हैं ना, जिनमें साल्ट प्रेजेंट होते हैं, ये हम लोग वो वाटर को यूज़ नहीं कर पाते। बट जो इक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स हैं जैसे वेल्स, फिशेस, ये क्या है, ये फिर भी सलाइन वाटर में रह लेंगी, बट जो टेरेस्ट्रियल लाइफ, टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म है, इनको मेनली किसकी ज़रूरत पड़ती है? फ्रेश वाटर की ज़रूरत पड़ती है। क्लियर। ये क्लियर हुआ, होपफुली आपको ये चीज़ समझ आ चुकी है वाटर की। नेक्स्ट अगर बात करें, इस नेक्स्ट जो बात करेंगे वाटर पोल्यूशन की। अभी तक हमने सिर्फ वाटर को समझा है, अब बात करेंगे वाटर पोल्यूशन की। वाटर पोल्यूशन देखिए, कुछ अनवांटेड, मैं मैंने पहले भी बताया, अनवांटेड पार्टिकल्स जब साफ या फ्रेश वाटर में मिक्स हो जाते हैं तो उनको हम क्या बोलते हैं? वाटर पोल्यूशन बोलते हैं। क्लियर। जब जैसे फर्टिलाइजर्स या पेस्टिसाइड्स, ये सब क्या है, डिज़ोल्व हो जाते हैं। कहाँ से आते हैं ये? फार्म से, जो खेत होते हैं वहाँ से। क्लियर। इनका जब ये डिज़ोल्व होते हैं तो इनका कुछ ना कुछ जो मीन्स ये कुछ ना कुछ किस में चले जाता है, डायरेक्टली वाटर में चले जाते हैं, जो फ्रेश वाटर है, जिनसे क्या है, जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनको क्या होती है प्रॉब्लम। क्लियर। जैसे अब बात करें सीवेज का वाटर, सीवेज जो टाउन्स का, सिटीज़ का, फैक्ट्रीज का वेस्ट, ये सारा कहाँ जाता है? रिवर्स में, लेक्स में। मोस्टली इंडस्ट्रीज़ का तो जाता ही इन सारे चीज़ों में है, मतलब लेक्स में, रिवर्स में, जिससे क्या होता है, वाटर पोल्यूशन होता है। क्लियर। जो वाटर है ये जितना अगर बात करें डीप जो हमारे रिजर्वियर है जहाँ पर पानी है, वो क्या है, डे बाय डे क्या हो रहा है, कूल हो रहा है।
जो वाटर क्या है सरफेस पे प्रेजेंट है। वाटर जो डीप रिजर्वियर्स हैं, क्लियर। यहाँ पे जो वाटर है वो कोल्डर है देन जो वाटर क्या है हमारी सरफेस पे प्रेजेंट है। क्लियर, क्योंकि ये हीटअप हो जाता है सन की हेल्प से, सन रेज जब इस पे पड़ती है तो ये हीटअप हो जाता है। इससे क्या होता है, जो वाटर बॉडीज़ हैं वो इफ़ेक्ट होती हैं। इससे क्या है, जो ग्रोथ है, जो ग्रोथ है किसकी, लाइफ फॉर्म्स की, या जितने भी अलग अलग लाइफ फॉर्म्स हैं वो क्या होते हैं, हार्म होते हैं। क्यों? क्योंकि जो गंदा पानी है या हम बोले कुछ ऑर्गेनिजम्स हैं जो अफेक्ट करते हैं कुछ किसको, जो वाटर बॉडीज़ को, जो कोई ऐसे तत्व लगा लो जो क्या है पानी को नुकसान पहुंचा रहा है, जिससे क्या है जो उनमें ऑर्गेनिजम्स रहते हैं वो भी क्या होते हैं, इफ़ेक्ट होते हैं, उन पर भी असर पड़ता है। कुछ के तो ग्रोथ भी हो जाती है, कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं जिनकी ग्रोथ भी होती है और कुछ ऐसे होते हैं जिनको क्या है नुकसान भी होता है। कुछ की ग्रोथ ग्रोथ होती है सॉरी, और कुछ को नुकसान होता है, कुछ अफेक्ट होते हैं इन चीज़ों से। क्लियर। अब बात करेंगे कैसे कैसे अफेक्ट होते हैं। जैसे अगर बात करें फर्स्ट, जैसे अगर किसी वाटर में पेस्टिसाइड या फर्टिलाइज़र्स ऐड होते हैं या पेस्टिसाइड्स, ये सब चीज़ें जब ऐड होती हैं तो वाटर क्या हो जाता है, पॉइजनस हो जाता है, क्योंकि ये जहरीली हैं, पॉइजनस वाटर हो जाता है। क्लियर। वाटर अगर पॉइजनस हो जाता है, जैसे अगर बात करें मरकुरी साल्ट, ये बहुत हार्मफुल है हमारी बॉडी के लिए। मरकरी साल्ट जब ये कौन यूज़ करता है, mainly paper industries. Paper industries क्या है, इसको यूज़ करती है मरकरी साल्ट को। जब ये वाटर में you mix हो जाता है तो ये पॉइजनस बना देता है उस वाटर को। क्लियर। या फिर फर्टिलाइज़र्स हैं या पेस्टिसाइड्स हैं, ये भी क्या है, क्या बना देते हैं, पानी को पॉइजनस बना देते हैं। तो इससे क्या है, काफ़ी सारे डिसीजेज होती है, जैसे कॉलरा, ऐसी क्या है डिसीजेज होती है जब कोई भी अनवांटेड पार्टिकल क्या है ऐड हो जाता है वाटर बॉडीज़ में, तो काफ़ी सारी डिसीजेज क्या है क्रिएट होती हैं। क्लियर। नेक्स्ट बात करेंगे सेकंड पॉइंट की।
सेकंड क्या है, अगर हम वाटर बॉडीज़ में से जितनी भी वाटर बॉडीज़ हैं इसमें से डिज़ायरेबल सब्सटेंस को रिमूव करवा दें, डिज़ायरेबल सब्सटेंस को रिमूव करवा दें, तो भी क्या होती हैं, जो वाटर बॉडीज़ हैं वो इफ़ेक्ट होती हैं। जैसे जो वाटर का फॉर्मूला क्या होता है, एच टू ओ, इसका मतलब इसमें ऑक्सीजन डिसॉल्व है। ये जो वाटर में ऑक्सीजन डिसॉल्व होती है ये कौन यूज़ करता है, animals and plants. Animals and plants use करते हैं जो वाटर में सर्वाइव करते रहते हैं। अगर इनमें से कोई भी हम चेंज वाटर बॉडीज़ में लेके आते हैं, मीन्स अगर हम ऑक्सीजन की अमाउंट वाटर में से रिड्यूस कर देते हैं, कम कर देते हैं, तो इसका डायरेक्टली अफेक्ट किन को पड़ेगा, ये एनिमल्स और प्लांट्स को, या हम कह सकते हैं सॉरी ऑर्गेनिजम्स को। तो और भी जो भी न्यूट्रिएंट्स हैं ये सारे इफ़ेक्ट हो जाएँगे अगर हम डिज़ायरेबल सब्सटेंस को वाटर बॉडी में से रिमूव कर देते हैं। क्लियर? थर्ड पॉइंट की अगर बात करें, अ चेंज इन टेम्परेचर, अगर हम टेम्परेचर को, तापमान को चेंज करते हैं, जैसे जो एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स हैं ये एक सर्टेन टेम्परेचर तक सर्वाइव कर सकते हैं वाटर में। इनका जो टेम्परेचर है वाटर बॉडीज़ का वो फिक्स होता है, बट अगर हम जो टेम्परेचर है वाटर बॉडीज़ का वो सडनली राइज हो जाता है, बढ़ जाता है, तो इससे क्या है, ये डेंजर्स, इनकी जो लाइफ है वो डेंजर में आ जाती है। क्लियर? नेक्स्ट बात करेंगे minerals riches in the soil. Minerals in the soil. देखिए सॉइल क्या है, इम्पॉर्टेंट रिसोर्स है हमारा। पहले हमने बात की एयर की, वाटर की, अब बात करेंगे हम सॉइल की। अगर लाइफ की बात, अ, करें, पॉसिबल है, देखिए एयर के बिना हमारी लाइफ इम्पॉसिबल है, सिमिलरली वाटर के बिना भी। ऐसे ही जो हमारी लाइफ है उसको क्या है, फूड की बहुत ज़्यादा क्या है ज़रूरत है। फूड ऑब्टेन्ड हमें या तो प्लांट से होता है या एनिमल से।
जो प्लांट्स हैं ये डिपेंड करते हैं सॉइल पे। क्लियर? तो जो हमारी अर्थ है इसकी जो आउटर मोस्ट लेयर है इसको हम बोलते हैं क्रस्ट। अर्थ की आउटर मोस्ट लेयर को बोलते हैं हम क्रस्ट, जिसमें बहुत सारे मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं, वैरायटी ऑफ मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं। अलग अलग तरह के क्या है मिनरल्स इन पर प्रेजेंट होते हैं, जो क्या है हमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स सप्लाई करते हैं। क्लियर? इससे क्या है बहुत सारी जो ये मिनरल्स हैं ये क्या है किस फॉर्म में हमें रॉक्स की फॉर्म्स में मिलते हैं, ह्यूज रॉक्स होते हैं इसकी फॉर्म में मिलते हैं। इनको जब हम रॉक्स को ब्रेक डाउन करते हैं, तोड़ते हैं फिजिकली, केमिकली या बायोलॉजिकली, जब इन रॉक्स को हम क्या है ब्रेक करते हैं, तोड़ते हैं, कैसे, फिजिकली, केमिकली या बायोलॉजिकली। क्लियर? तो इससे कुछ फाइन पार्टिकल्स बनते हैं जिनको हम बोलते हैं सॉइल। कुछ फाइन पार्टिकल्स मींस बारीक, जो बारीक पार्टिकल्स होते हैं, फाइन पार्टिकल्स बनते हैं जिसको हम बोलते हैं सॉइल। क्लियर? अब बात करेंगे कौन-कौन से फैक्टर हैं जिनकी वजह से क्या है सॉइल की फॉर्मेशन होती है। कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो हेल्प करते हैं सॉइल की फॉर्मेशन के लिए। सबसे पहले जो फर्स्ट है हमारे पास वो है सन। सन क्या करता है, ये डे टाइम में, डे टाइम में क्या है हीट अप करता है स्टोन्स को, रॉक्स को। क्लियर? तो जब ये हीट अप हो जाते हैं तो ये एक्सपैंड हो जाते हैं। क्लियर? एक्सपैंड का मतलब होता है फैलना। जो सन है जब ये किसी भी चीज़ को, ज-, हमें पता है सन की गर्मी की वजह से हर चीज़ एक्सपैंड होती है, फैलती है। और नाइट टाइम, रात को ये क्या हो जाते हैं, कूल डाउन, ठंडे हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये क्या हो जाते हैं, कॉन्ट्रैक्ट। कॉन्ट्रैक्ट का मतलब होता है सुंगड़, सुंगड़ना, मीन्स इकट्ठा हो जाना। तो जो सारे पार्ट्स हैं रॉक के वो ना तो एक्सपेंड हो पाते हैं प्रॉपरली, ना ही क्या हो पाते हैं कॉन्ट्रैक्ट, जिस रिजल्ट से, जिसकी वजह से जो हमारे पास रॉक्स हैं इनमें क्या पड़ जाते हैं, क्रैक्स।
इनमें क्या आ जाते हैं, क्रैक्स आ जाते हैं। यही क्रैक्स क्या हैं, फिर स्मॉल पीसेस में ब्रेक डाउन हो जाते हैं, स्मॉल पीसेस में ब्रेक डाउन हो जाते हैं, जिससे किसकी फॉर्मेशन होती है, सॉइल की फॉर्मेशन होती है। क्लियर। नेक्स्ट बात करेंगे वाटर की। वाटर भी हेल्प करता है सॉइल की फॉर्मेशन के लिए। कैसे? एक तो जो वाटर है ये भी जब क्या है, कहीं अगर बात करें जैसे सन हीट की वजह से क्रैक डालता है सॉइल में, चट्टानों में, रॉक्स में, उसी तरह सेम उसी वे में जो वाटर है ये भी क्या है, क्रैक्स फॉर्म करता है किसमें, जो रॉक्स होती हैं। क्लियर। जैसे जब वाटर फ्रीज हो गया तो भी इसमें क्या है, क्रैक्स शो होने लग जाते हैं। तो वाटर क्या, अगर काफ़ी एक ये रॉक है मान लीजिए, काफ़ी लॉन्ग पीरियड से वाटर इसमें से पास हो रहा है, तो आफ्टर सम टाइम, मतलब कुछ टाइम के बाद अगर हम इसको कॉन्टीन्यूसली देखते रहेंगे तो इनमें भी हमें क्रैक्स शो होने लगेंगे इस रॉक्स में। तो ये किसका ये भी क्या काम करती हैं, हमारे पास सॉइल बनाने की काम करता है। Clear. Means small small particles बनते हैं, उन स्मॉल पार्टिकल्स को फर्दर क्या करते हैं हम, ब्रेक डाउन करते हैं, जिनसे क्या बनते हैं हमारे पास, सॉइल बनती है। तो वाटर भी क्या करती है, सॉइल बनाने के लिए हमारे पास हेल्पफुल है, क्योंकि इनमें जो वाटर का फ्लो है जब इन रॉक्स में से पास करता है तो ये क्रैक्स डाल देते हैं, जिसकी वजह से सॉइल की क्या हो जाती है, फॉर्मेशन हो जाती है। क्लियर। नेक्स्ट बात करेंगे विंड की। थर्ड है विंड, वायु भी बोल देते हैं। अब सेम प्रोसेस क्या है विंड का है। जैसे वाटर क्या है, रब करता था अगेंस्ट रॉक्स, वैसे ही जो स्ट्रॉन्ग विंड्स होती हैं वो भी क्या करती हैं, रॉक्स को ब्रेक डाउन कर देती हैं, रॉक्स को ब्रेक डाउन कर देती हैं, जिनकी वजह से जो सैंड के पार्टिकल्स हैं वो वेरी करते हैं वन प्लेस टू अनदर, एक जगह से दूसरी जगह वेरी करते हैं, जिससे किसकी फॉर्मेशन हो जाती है, सोयल के फाइन पार्टिकल्स की फॉर्मेशन हो जाती है। क्लियर। लास्ट इसका पॉइंट है लिविंग ऑर्गेनिजम्स। फोर्थ पॉइंट की बात करेंगे लिविंग ऑर्गेनिजम्स।
लिविंग ऑर्गेनिजम्स भी इन्फ्लुएंस हैं जो form formation of soil soil को बनाने के लिए, सॉयल को फॉर्म करने के लिए। जैसे लीचन्स हैं, ये भी अगर बात करें, जैसे सॉयल क्या है ग्रो होती रहती है एक सर्टेन पीरियड तक, किसकी वजह से? क्योंकि जो रॉक्स प्रेजेंट हैं उनको क्या है, जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं ये ब्रेक करते हैं, किसमें? थिन लेयर में। जैसे प्लांट्स हैं, जैसे मोस्ट लाइक प्लांट है, ये भी क्या करते हैं, ये एबल होते हैं कि किसी भी सरफेस पे ग्रो हो जाएं और जिस सरफेस पे ये ग्रो होते हैं उसको क्या कर देते हैं, ब्रेक डाउन। क्लियर? किस फॉर्म में? एक पाउडर की फॉर्म में ब्रेक करते हैं। तो जब ये पाउडर की फॉर्म में ब्रेक डाउन करते हैं तो हमारे पास एक थिन लेयर बनती है, किसकी? सॉइल की। एक थिन लेयर बनती है किसकी? सॉइल की लेयर बन जाती है। तो मेनली अगर बात करें सॉइल की फॉर्मेशन के लिए सन, वाटर, विंड और लिविंग ऑर्गेनिजम्स। जैसे एक और ले सकते हैं, जैसे कुछ बड़े ट्रीज, बिग ट्रीज होते हैं जो, उनकी जो रूट्स हैं वो ग्रो होती हैं, काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो जाती हैं, जब बिगर हो जाती हैं तो उनसे क्या हो जाता है, जो रॉक्स हैं, जिस जगह पे वो ट्री क्या है आ, हमने लगाया हुआ है या लगे हुए हैं, वहाँ पे क्या होने लगते हैं, फोर्स की वजह से क्रैक्स आने लगते हैं। जब उस सरफेस पे क्रैक आने लगते हैं, बड़े क्रैक हो जाते हैं, तब भी हमारे पास उन रॉक्स में से क्या फॉर्मेशन होती है, सॉयल की फॉर्मेशन होती है। तो बहुत सारे हमारे पास रीजंस हैं सॉयल को फॉर्म करने के लिए। ये तो हमें पता है सॉयल एक मिक्सचर है, काफ़ी सारे पार्टिकल्स का मिक्सचर है, जिसमें फाइन पार्टिकल्स भी आ जाते हैं, बड़े पार्टिकल्स भी आ जाते हैं, अलग-अलग साइज़ के पार्टिकल्स होते हैं। क्लियर? तो इन जो अलग-अलग साइज़ के पार्टिकल्स से हमारे पास सॉयल की फॉर्मेशन होती है, इनके बहुत सारे फैक्टर्स हैं, जैसे हमने अभी बात की sun, water, wind, living organisms etcetera, plants, सारे इसी में आ जाएंगे लिविंग ऑर्गेनिजम्स में। इससे हमारे पास क्या होती है, सॉइल की फॉर्मेशन हो जाती है। क्लियर? होपफुली यहाँ तक क्लियर हो चुके हैं। नेक्स्ट हम जो सॉइल पोल्यूशन है या बाकी जितना भी रह गया वो नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे। I hope आपको यहाँ तक सब क्लियर हो चुका है। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा।
जो भी आपके फ्रेंड्स एग्ज़ाम की, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। Free of Cost है सारी क्लासेस। Telegram group को ज्वाइन कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक प्रोवाइड किया हुआ है। Thank you so much.